दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए guruji h na online channel को और दबाएं इस घंटी को नए वीडियो के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है बृजलाल, आप देख रहे हो guruji h na online channel. हाजिर हुआ हूं एक नए वीडियो के साथ। चलिए पढ़ते हैं। हम पढ़ेंगे, जैसा कि आप देख रहे हो, gagron ka kila पढ़ेंगे, फिर भेषरोड़गढ़ का किला पढ़ेंगे, फिर शेरगढ़ का किला पढ़ेंगे। तो पहले मैं आपको बता देता हूं कि gagron ka kila हम पढ़ेंगे उसके बारे में, उस गागरोन के जो उपनाम हैं, गागरोन के किले के अन्य नामों से जाना जाता है, उनके बारे में आप सिर्फ यहाँ पर नाम जान लीजिए। आगे जब मैं इसका विस्तार से बताऊंगा तब आपको बताऊंगा कि इसको अन्य नाम से क्यों जाना जाता है। चलिए, इसको डोडगढ़ के नाम से जाना जाता है, इसको धूलरगढ़ के नाम से जाना जाता है या धूलगढ़ के नाम से जाना जाता है। ये तो इसके उपनाम हैं। गागरोन किले को अन्य नामों से इसलिए जाना जाता है, मैं आगे बताऊंगा। जब मैंने आपको नदियां पढ़ाई थी तब मैंने आपको बताया था कि गागरोन का जो किला है वो कालू, काली सिंध व आहू नदियों के संगम स्थल पर है। तो ये क्वेश्चन यहाँ पर अपना तैयार होता है एक कि काली सिंध और आहू नदियों के संगम स्थल पर ये gagron ka kila स्थित है, काली सिंध व आहू। तो ये चीज आप ध्यान रखना, एग्जाम में पूछा जाता है, बार बार ये क्वेश्चन रिपीट होता है। स्थानीय लोग इस किले को किस नाम से जाना जाता है? स्थानीय लोग इसको बोलते हैं सामेल जी। सामेल जी के नाम से स्थानीय लोग इसको किले को पुकारते हैं। चलिए उसके बाद में बात कर लेते हैं, तीन तरफ नदियों से घिरा ये किला जल durg की श्रेणी में आता है। तो आज ये जो मैं किले पढ़ा रहा हूँ, ये तीनों ही किले जो गागरोन, भेषरोड़गढ़ और शेरगढ़, ये तीनों ही जल durg की श्रेणी में आएंगे। तो आपको मैंने यहाँ पर बता दिया है, तो इसलिए आप कंफ्यूज मत होना, ये तीनों ही जल durg की श्रेणी में हैं। तो ये तीन क्वेश्चन यहाँ पर आपको तैयार हो गए जल durg की श्रेणी में। चलिए उसके बाद में बात कर लेते हैं इसका किले की निर्माता की बात करते हैं। इस किले का निर्माता था डोड, जो परमार राजपूत थे उन्होंने करवाया था। डोड परमार राजपूतों ने इसका निर्माण करवाया था। चलिए उसके बाद में बात कर लेते हैं, उन्हीं के नाम पर यह किला डोडगढ़, धूलरगढ़ या धूलगढ़ कहते हैं। मैंने आपको यहाँ पर बताया था इसको डोडगढ़ और धूलरगढ़ या धूलगढ़ क्यों कहते हैं, इन्हीं नाम के कारण, इन्हीं के नाम पर, इन्हीं के वंश के नाम पर कारण इसको बोलते हैं डोडगढ़, धूलरगढ़ और धूलगढ़। चलिए उसके बाद में बोलते हैं कि चौहान एक कुल कल्पद्रुम एक के अनुसार, चौहान कुल कल्पद्रुम के अनुसार जो देवन सिंह खिंची ने 12वीं शताब्दी में ये किला जो बीजल देव डोड था उसको मारकर प्राप्त किया था। कौन सा खिंची था? देवन सिंह खिंची।
देवन सिंह खींची ने बारहवीं शताब्दी में, जो बारहवीं शताब्दी के प्रारंभ की बात है, और किसको मारा था? वहां का एक शासक था बीजल देव डोड। बीजल देव डोड को मारकर ये यहां से इसको मार दिया था और इसने ये gagron ka kila देवन सिंह खींची ने छीन लिया था। और इस durg का नाम क्या रख दिया साहब? गागरोन रख दिया। तो मैंने आपको तीनों चीजें बता दी, गागरोन नाम क्यों पड़ा, डोडगढ़ नाम क्यों पड़ा और दुलरगढ़ नाम क्यों पड़ा। उसके बाद में बात कर लेते हैं अन्य विशेषताएं मैं बताता हूं। मालवा, गुजरात, मेवाड़, हाड़ौती का सीमावर्ती जिला होने के कारण इसका जो सामरिक महत्व था बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये जिला सामरिक महत्वपूर्ण की दृष्टि से इंपॉर्टेंट था, महत्वपूर्ण था। इसकी वजह से इस किले के ऊपर अनेक प्रकार के आक्रमण होते रहे और तरह तरह के शासकों ने यहाँ पर शासन किया। तेरह सौ से लेकर तेरह सौ तीन ईस्वी के बीच की बात है दोस्तों। खींची शासक जैतसी हुआ था, उन्होंने अलाउद्दीन खिलजी के जो आक्रमण हुआ था गागरोन पर, अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण किया था, उसको विफल कर दिया था। ये एक अनइम्पोर्टेंट बात थी, लेकिन आपको ध्यान में रहना चाहिए। उसके बाद में बात कर लेते हैं, गागरोन के किले में दो साके हुए थे। पहले साके की मैं बात करूंगा, दो प्रकार के यहाँ पर साके हुए थे। ये पहला साका हुआ था, हुआ था चौदह सौ तेईस ईस्वी के आसपास, और किन किन के बीच में युद्ध होने के कारण यहाँ पर महिलाओं ने जोर किया था और ये साका का जो अंजाम दिया गया था। तो यहाँ का शासक था अचलदास खींची, ठीक है, और उधर से आक्रमण किया था जो मांडू का सुल्तान था होशंग शाह, इसका नाम था होशंग शाह। साहब इन दोनों के बीच में युद्ध हुआ और युद्ध होने के बाद ये अचलदास जी खींची यहाँ पर वीरगति को प्राप्त हुए। तो यहाँ की इसकी रानी और यहाँ की महिलाओं ने जोर किया था और यही फर्स्ट शाखा जो गागरोन का फर्स्ट शाखा है उसके नाम से जाना जाता है। और इस युद्ध का जो विवरण है वो शिवदास गार्डन जी ने अपनी पुस्तक जो अचलदास खींची री वचनिका में इस युद्ध का विवरण प्रस्तुत किया है। आंखों देखा वर्णन है इस, इस बुक में शिवदास गार्डन द्वारा जो बुक लिखी गई अचलदास खींची री वचनिका। तो आप इस बुक का नाम ध्यान रखना, ये एग्जाम में कई बार पूछी जा चुकी है, ये क्वेश्चन बार बार आता है। तो शिवदास गार्डन की रचित पुस्तक है अचलदास खींची री वचनिका, या फिर अचलदास खींची री वचनिका निम्न में से है, तो उसमें तरह तरह के ऑप्शन दिए होंगे, आपको क्लिक करना वहां पर शिवदास गार्डन। तो आपको ये मैंने पहला शाखा बता दिया। अब चलिए बिना वक्त गंवाए अपन बात कर लेते हैं दूसरे शाखों की, शाखे की जो गागरोन पर durg पर हुआ था। ये हुआ था साहब चौदह सौ चौवालीस ईस्वी की बात है। उससे पहले मैं आपको बता देता हूं, यहाँ पर इस मांडू का होशंग शाह का अधिकार हो गया था। फिर क्या हुआ, जो ये जो अचलदास खींची था इसका पुत्र था, इसका नाम था पालाहैणी, पालाहैण सी, ठीक है। इसने क्या किया था, चौदह सौ सैंतीस ईस्वी के आसपास इस गागरोन के किले को अपने अधिकार में वापस ले लिया। तो उसके बाद में ये शासक यहाँ का जो पालाहैण सी है, तो यहाँ पर जो शाखा हुआ था चौदह सौ चौवालीस ईस्वी में सेकंड शाखा हुआ था पालाहैण सी, और यहाँ पर शासक था महमूद खिलजी फर्स्ट।
ठीक है। और इसने क्या किया, यहाँ पर आक्रमण किया और किले को अपने हस्तगत कर लिया, ठीक है। और महिलाओं ने यहाँ पर जोर कर लिया और ये सेकंड साका हुआ था। एग्जाम में आते हैं दोस्तों क्वेश्चन बार बार इंपॉर्टेंट हैं। अग, आजकल rpsc और वो जो रा-, राजस्थान अधीनस्थ चयन बोर्ड है वो समझदार हो गया है, तरह तरह के डीपली क्वेश्चन डालते हैं, इसलिए आपको ये साके इंपॉर्टेंट हैं, आपको इन छो-, इनको छोड़ नहीं सकते। उसके अलावा बाद में बात कर लेते हैं, कुछ और विशेषताओं की बात कर लेते हैं। महमूद खिलजी ने इस किले में एक और कोट का निर्माण कराया था और उस कोट का नाम रखा था मुस्तफाबाद। तो कोट का नाम रखा था मुस्तफाबाद। तो ये चीज़ आप ध्यान रखना, इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आप हम इतिहास के मार्ग पर चल रहे हैं तो हम इस किसी को भी छोड़ नहीं सकते। राणा सांगा ने इस किले पर अधिकार किया था और इसे मेदिनी राय को सौंपा। तो हम इतिहास की बात कर रहे हैं, किस किस शासकों ने यहाँ पर शासन किया था। तो राणा सांगा ने यहाँ पर अधिकार कर लिया और किसको सौंप दिया किला, मेदिनी राय को। फिर क्या हुआ, 1532 ईस्वी की बात कर रहा हूं मैं, 1532 में गुजरात का जो शासक था, 1532 गुजरात का शासक था बहादुर शाह, ठीक है, बहादुर शाह ने यहाँ पर अधिकार किया। फिर क्या हुआ, 1542 ईस्वी में यहाँ पर शासन किया था शेर शाह सूरी ने इस किले पर अधिकार किया। फिर उसके बाद में पंद्रह सौ बासठ ईस्वी की मैं बात कर रहा हूं, पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में इस किले पर अकबर का अधिकार हुआ और फिर अकबर का अधिकार ही रहा। और फिर अकबर का जो आगे जो नेक्स्ट पीढ़ी आएगी शाहजहां, शाहजहां ने इस किले को किसको सौंप दिया था, कोटा के राव थे, और कोटा के राव थे मुकुंद सिंह, मुकुंद सिंह को ये किला सौंप दिया था। और तब से लेकर ये स्वतंत्रता तक यानी 1948-47 के लगभग ये किला किसके अधीन रहा था, कोटा राज्य के अधीन रहा था। तो ये किले की कुछ विशेषताएं हो गई, किले किस किस के अधीन रहा था, तो ये मैंने आपको बता दिया। अब चलिए दोस्तों हम बात करेंगे किले के आकर्षण, यानी इसमें कितने मंदिर हैं, कितने देवरे हैं, कितनी दरगाह है, कितनी मस्जिद है, सबके बारे में डिटेल से बात करेंगे, किस किस ने क्या करवाया था। चलिए दोस्तों अब यहाँ पर क्वेश्चन जो बन सकता है, क्योंकि फतेहपुर सीकरी जो आगरा में पड़ता है वहां पर बुलंद दरवाजे का निर्माण हुआ था, लेकिन औरंगजेब ने क्या किया था, औरंगजेब ने यहां पर किसका निर्माण करवाया था, बुलंद दरवाजे का निर्माण करवाया था। तो एग्जाम में ये क्वेश्चन आप इसको छोड़ नहीं सकते, ये क्वेश्चन आ सकता है कि राजस्थान में बुलंद दरवाजे का निर्माण किसने करवाया था, तो औरंगजेब साहब ने राजस्थान में बुलंद दरवाजे का निर्माण करवाया था। इसके अलावा इस मंदिर में, सॉरी, यहाँ पर इस दुर्ग में भगवान मधुसूदन जी का मंदिर है, जो किसने करवाया था, राव दुर्जन साल हाड़ा ने बनवाया था। तो दूसरे नंबर की मैं बात लूंगा कि मधुसूदन मंदिर और किसने करवाया था, जो दुर्जन साल हाड़ा था उसने करवाया था। उसके अलावा मैं बाद में बात कर लेता हूं औरंगजेब द्वारा इस दुर्ग में बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दुर्जन जो औरंगजेब द्वारा इस दुर्ग में हमीमुद्दीन चिश्ती की समाधि का निर्माण करवाया गया और जिसे बोलते हैं मीठे शाह की दरगाह।
तो मीठे शाह की दरगाह यहाँ पर है, तो ये चीज आप ध्यान रखना। उसके अलावा बाद में मैं बात करूंगा, यहाँ के एक शासक हुए थे, खींची शासक, खींची राजपूत शासक हुए थे संत पीपा। अब पीपा के बारे में यहाँ पर थोड़ा सा अपन डिटेल से पढ़ेंगे, जब हम जो संप्रदाय पढ़ेंगे तब पीपा के बारे में और डिटेल से जानेंगे, लेकिन संत पीपा को अपन छोड़ नहीं सकते। यहाँ पर मैं आपके चार क्वेश्चन इजीली क्लियर करवा दूंगा और ये चार क्वेश्चन ये मोस्ट ऑफ पूछे जाते हैं। एक तो संत पीपा के रामानंद के शिष्य थे, ये चीज यहाँ हमेशा पूछा जाता है, रामानंद के शिष्य। और उसके अलावा कहते हैं कि रामानंद आगरा, सॉरी मथुरा की तरफ जा रहे थे और इस durg में आए थे और इन्होंने अपना राजपाट सब त्याग कर रामानंद के साथ चले गए थे और वापस इस किले में आए थे। वहां पर आकर ये बाहर ये कुटिया बनाकर रहते थे और सब, सब धन दौलत सब त्याग दिया था। तो ये रामानंद के शिष्य थे। और साहब एक बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, ये किसके समकालीन थे? तो ये दिल्ली के शासक था एक फिरोज शाह तुगलक, उसके समकालीन थे। और ये दर्जी समुदाय को अपना आराध्य मानते हैं, दर्जी समुदाय इसे आराध्य मानते हैं। और यहाँ पर durg के बाहर संत पीपा की छतरी बनी हुई है। तो ये चार चीजें इंपॉर्टेंट थी। अब उसके बाद में हम बात करेंगे, ये तो हो गई जो गागरोन के किले की बात थी की थी। अब हम बात करेंगे जो नेक्स्ट है भेषरोड़गढ़ का किला। अब इसकी बात में बात कर लेते हैं, इसकी मैं आपको बताता हूं। भेंसरोडगढ़ का किला अपन पढ़ेंगे, इसे भी जल durg की श्रेणी में रखा गया है। और ये भेंसरोडगढ़ जो पड़ता है, भेंसरोडगढ़ कहाँ पड़ता है? भेंसरोडगढ़ पड़ता है दोस्तों चित्तौड़गढ़ में, चित्तौड़गढ़ जिले में पड़ता है। ठीक है, ये मैंने आपको बता दिया। राजस्थान में जब मैंने आपको नक्शों से भरवाया था उस टाइम मैंने आपको बताया था कि दो क्षेत्र ऐसे हैं जो कटे पटे हैं, टाटगढ़ रावली जो कि अजमेर में है और ये भेंसरोडगढ़ है जो कि चित्तौड़गढ़ जिले में पड़ता है, लेकिन थोड़ा सा कट्टा और बाहर के साइड दिखाई देता है। तो अब इसे जो क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाते हैं, जो नॉर्मल लेवल पे एग्जाम में राजस्थान के आते हैं, उसमें बोलते हैं इसको राजस्थान का वेलोर किसे कहते हैं? तो राजस्थान का दोस्तों वेलोर यही है, राजस्थान का वेलोर कहते हैं। ये आपके एक क्वेश्चन तैयार हो गए यहाँ पर। उसके अलावा बाद में जलदुर्ग मैंने आपको बता दिया था, और यहाँ पर मैंने आपको जब नदियां पढ़ाई थी तब मैंने आपको उस टाइम भी बताया था चंबल और बामनी नदियों के संगम स्थल पर, चंबल एंड बामनी नदियों के संगम स्थल, ठीक है। अब मैंने आपको इसके बाद जनश्रुति के अनुसार इस durg का जो निर्माण है वो भैंसा शाह नामक एक तो व्यापारी था, ये एक जनश्रुति है दोस्तों, कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है। भैंसा शाह नाम का एक व्यापारी था और रोड़ाचारण रोड़ा चारण था। इन्होंने लुटेरों से अपने रक्षार्थ के लिए इस दुर्ग का निर्माण करवाया था। तो अब इसी के दुर्ग के इतिहास के बारे में बात करते हैं। ये अधिकांशतः जो मेवाड़ के अधिकार में रहा था और परंतु मराठों ने यहाँ पर जो डेरा डाला था, लेकिन यहाँ के आदिवासी थे, इन्होंने इसका प्रबल विरोध किया था और इसके कारण जो मराठा थे उनको पीछे हटना पड़ा था। चलिए दोस्तों, इसमें जो इंपॉर्टेंट वाली बात थी, एक तो जल दुर्ग की श्रेणी में, एक चंबल बामनी नदियों के संगम स्थल पे, और ये कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, राजस्थान का वेलोर कहते हैं, ये चीजें इंपॉर्टेंट है। चलिए उसके बाद में हम बात करेंगे शेरगढ़ दुर्ग की, और शेरगढ़ दुर्ग पड़ता है दोस्तों बारह में, और इस दुर्ग के बाद में इसका जो पहले नाम था इस दुर्ग का, उसको अब बात कर लेते हैं शेरगढ़। शेरगढ़ इस दुर्ग का जो पहले नाम था उसको बोलते थे कोसवर्धन दुर्ग। तो एक इसका उपनाम मिलता है दोस्तों कोसवर्धन दुर्ग, क्योंकि कोसवर्धन ये पर्वत शिखर पर स्थित था इसलिए इसको बोलते हैं कोसवर्धन दुर्ग। और ये है क्योंकि जल दुर्ग की श्रेणी में आता है तो किसी न किसी नदी पर स्थित होगा, तो ये है दोस्तों परवन नदी पर। चलिए उसके बाद में बात कर लेते हैं इस किले के निर्माताओं के बारे में। कोई भी प्रमाणिक जानकारी नहीं मिलती है, कोई भी सटीक जानकारी नहीं मिलती है, इसलिए मैं आपको नहीं गलत जानकारी नहीं बता सकता। 1542 ईस्वी की बात है दोस्तों, शेरशाह सूरी ने इसे शेरगढ़ नाम दिया। तो इस किले को शेरगढ़ नाम कब पड़ा था? 1542 ईस्वी में। और किसने दिया था साहब? शेरशाह सूरी ने। तो ये मैंने आपको बता दिया। उसके बाद में अकबर के शासनकाल में सत्रह सौ तेरह ईस्वी की, तेरह की बात है, किला किसके पास आ गया? ये इतिहास पढ़ा रहा हूं मैं आपको इस किले का। 1713 ईस्वी में ये किला किसके पास आ गया? अकबर के पास। और उसके बाद में मुगल सम्राट जो फर्रुख सियर ने इसे कोटा महाराव भीम सिंह को उपहार स्वरूप प्रदान कर दिया। तो इसके बाद में ये फर्रुख सियर थे, उन्होंने कोटा के महाराव थे और फर्रुख, सॉरी भीम सिंह, उसको ये किला उपहार स्वरूप सौंप दिया। और जो अभी आपने पढ़ा था भैंस रोड का, सॉरी वो gagron का किला, वो भी कोटा एक कोटा के सौंपा था। तो ये चीजें आपको इंपॉर्टेंट लगेगी। उसके अलावा झाला जालिम सिंह ने अपने रहने के लिए यहाँ पर झालाओं की हवेली के नाम से एक महल बनवाया था अपने रहने के लिए। ये कोई इंपॉर्टेंट वाली बात नहीं है, लेकिन और एक जालिम सिंह ने इस किले के अंदर आमिर खान पिंडारी को आश्रय दिया था। चलिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने तीन किले आपको पढ़ाए हैं, जो gagron का किला है, भैंसरोडगढ़ का किला है, शेरगढ़ का किला है। तो इस हिसाब से मैंने आपको तीन किले पढ़ा दिए। ये किले आपको कैसे लगे ये तो मुझे आप जब नीचे जाके आप कमेंट करोगे तभी पता लगेगा। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट किलों की बात करूंगा, और अपने यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, तभी मुझे पता चल पाएगा कितना मैं सही जा रहा हूँ या गलत जा रहा हूँ। आप डिसलाइक भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, आपको पसंद नहीं आए तो। और अपने आसपास स्वच्छता बनाए रखें दोस्तों, और लाइक कर दो यार। Thank you, धन्यवाद।